Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। चलिए आज मैं आपके लिए Bollywood की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। I hope आपको पसंद आए। तीस साल बड़े गुरु से की शादी,फिर निकाह करके बदला धर्म, गुजर बसर करने के लिए बनी डांसर, श्रीदेवी से हमेशा रही तकरार। Bollywood सितारों को अपनी उंगलियों पर नचाने वाली मशहूर डांसर कोरियोग्राफर ताउम्र किस्मत के इशारों पर थिरकती रही हैं। डांस लीजेंड सरोज खान ने गुजर बसर के लिए कम उम्र में ही Bollywood में काम करना शुरू कर दिया था। उन्होंने महज तेरह साल की उम्र में तैंतालीस साल के गुरु को जीवन साथी बना लिया था। वे जब मुस्लिम शख्स के प्यार में पड़ी तो धर्म बदलने में भी गुरेज नहीं किया था। सरोज खान की फिल्मी जिंदगी पर बायोपिक बन रही है, जिसमें माधुरी दीक्षित अहम किरदार में नजर आ सकती हैं। उन्होंने Bollywood की कई एक्ट्रेस को नचाना सिखाया है, लेकिन श्रीदेवी के साथ उनकी हमेशा खटपट रही थी। सरोज खान की बायोपिक में उनकी ज़िंदगी के अलग अलग पड़ाव को दर्शाने के लिए कई एक्ट्रेस को कास्ट करने के बारे में सोचा गया है। माधुरी दीक्षित भी फिल्म में उनका किरदार निभाती नजर आ सकती है। बायोपिक के निर्देशन का जिम्मा हंसल मेहता के कंधों पर है। हिंदू परिवार में 22 नवंबर 1948 को जन्मी सरोज खान का शुरुआती नाम निर्मला नागपाल था। वे महज तेरह साल की थी जब उन्होंने 30 साल बड़े अपने गुरु सोहन लाल को जीवन साथी बनाया था, लेकिन उनके गुरु पहले से ही शादीशुदा थे। वे चार बच्चों के पिता होने के बावजूद उन्हें अपना नाम देने को तैयार नहीं हुए थे। सरोज खान गुरु से मिले धोखे को बर्दाश्त नहीं कर पाई। उन्होंने अपने सभी संबंध तोड़ लिए। रोशन लाल नाम के एक मुस्लिम शख्स ने जब उनसे प्यार जताया और उनसे शादी करने की इच्छा जाहिर की तो उन्हें तो निर्मला नागपाल ने उन्हें आगे शर्त रख दी थी कि वे तब उनसे निगाह करेंगी जब वे उनके बच्चों को अपना सरनेम देने को राजी हो जाएंगे। डांस कोरियोग्राफर की जब शर्त मान ली गई तो उन्होंने इस्लाम स्वीकार करके रोशन लाल को जीवन साथी बना लिया था और अपना नाम सरोज खान रख लिया था। सरोज खान को घर की खराब आर्थिक स्थिति के चलते काम ढूंढना पड़ा। उन्होंने नर्स के तौर पर काम किया था। वे टाइपिंग और शॉर्ट हैंड की ट्रेनिंग लेने के बाद कंपनी में काम भी करने लगी थी। सरोज खान ने बैकग्राउंड डांसर के तौर पर फिर से काम करना शुरू किया। वह बतौर background dancer film Howrah bridge के गाने मेहरबा में नजर आई थी। वे कोरियोग्राफर के तौर पर पहली बार मशहूर गाने निगाहें मिलने को जो चाह जो जी चाहता है से जुड़ी थी। सरोज खान अपने काम को लेकर बहुत संजीदा थी। जिस दिन गाने को जिस दिन गाने दम मारो दम की शूटिंग थी उस दिन उनकी आठ महीने की बेटी का निधन हो गया था। बेटी को दफनाने के बाद कोरियोग्राफर सीधी शूटिंग के लिए पहुंची। सरोज खान के समर्पण से फिल्म फेयर इतना प्रभावित हुआ कि उस, उसने बेस्ट कोरियोग्राफर की श्रेणी बनाई और उन्हें गाने दम मारो दम की कोरियोग्राफी के लिए बेस्ट कोरियोग्राफर के अवार्ड से नवाजा गया था।
सरोज खान ने यूं तो कई बड़े सितारों को ना, नाचना सिखाया है, लेकिन माधुरी दीक्षित के साथ उनकी बॉन्डिंग खास थी, जिसकी वजह से श्रीदेवी से उनकी हमेशा नोक-झोंक रही है। श्रीदेवी की शिकायत रहती थी कि उन्हें उन्होंने दूसरी एक्ट्रेस की तरह उन्हें कभी डांस नहीं सिखाया था। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.